भाग्यशाली पुरुषों के 9 लक्षण। सामुद्रिक शास्त्र में मर्दों के शरीर की बनावट और शरीर में मौजूद कई निशानों के आधार पर किसी पुरुष के जीवन का भाग्य और उसके अनुसार बन रहे संयोगों के बारे में बताता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं पुरुषों के शरीर के उन भागों, निशानों के बारे में जो आपके जीवन में धन से संबंधित होते हैं। साथ ही हम आपको यह भी बताएंगे कि जिन पुरुषों के छाती पर बाल होते हैं, समुद्र शास्त्र के अनुसार आखिर इसका अर्थ क्या है। धन की जरूरत सबको होती है, फिर चाहे गरीब हो या अमीर हो। धन के बगैर न धर्म किया जा सकता है और न ही किसी भूखे इंसान की भूख को शांत किया जा सकता है। यानी कि आपके भाग्य में धनवान होना लिखा है या नहीं, भौतिक जगत में धन की बहुत अधिक महत्ता है। ऐसे में आपके भाग्य में धनवान होना लिखा है या नहीं, आइए जानते हैं पुरुषों के उन अंगों के उन निशानों के बारे में जो आपको भाग्यशाली होने का संकेत देते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप सभी से विनती है कि वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नंबर 1, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन पुरुषों की हथेली के बीचों बीच तिल होता है तो ऐसे लोगों के बारे में कहा जाता है कि उन्हें वाहन सुख और समाज में खूब मान सम्मान प्राप्त होता है। साथ ही ऐसे लोगों के पास पैसों की भी कमी नहीं होती है। नंबर 2, जिस पुरुष के पैर कोमल, मांसल यानी भरे हुए रक्तवर्ण यानी लाल रंग के होते हैं और जिनके पैर पसीने से रहित होते हैं, वे सभी सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाले होते हैं। ऐसे लोग बहुत ही आराम का जीवन व्यतीत करते हैं। नंबर 3, जिन पुरुषों की जांघ लंबी, मोटी और मांसल यानी भरी हुई होती है, वे भाग्य का साथ प्राप्त करते हैं। मजबूत जांघ वाले पुरुष धन और सभी सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। नंबर 4, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस पुरुष की गर्दन छोटी और सामान्य होती है तो ऐसी गर्दन वाले लोग धनवान होते हैं और जीवन में कई उपलब्धियां हासिल करते हैं। नंबर 5, यदि किसी पुरुष की नाभि गहरी और गोल है तो वह सभी सुख प्राप्त करता है। नंबर 6, जिस पुरुष की पीठ कछुए की पीठ के आकार की तरह दिखती है वह धनवान और भाग्यशाली होता है। नंबर 7, यदि किसी पुरुष के पैर में तर्जनी उंगली यानी अंगूठे के पास वाली उंगली अंगूठे से बड़ी दिखाई देती है तो ऐसे व्यक्ति सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। नंबर 8, यदि किसी पुरुष के पैरों में सबसे छोटी उंगली अंगूठे से बड़ी है तो ऐसे लोग बहुत धनी होते हैं।
दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि पुरुषों की छाती पर बाल होते हैं, समुद्र शास्त्र के अनुसार इसका आखिर अर्थ क्या है। नंबर 1, जिन पुरुषों के छाती पर अधिक बाल होते हैं ऐसे पुरुष दूसरे पुरुष के मुकाबले ज़्यादा दिमागदार होते हैं और इन लोगों का जन्म ही पैसा कमाने के लिए होता है। ये अपने दिमाग से घर बैठे बहुत सारा पैसा कमा लेते हैं। नंबर 2, समुद्र शास्त्र के अनुसार छाती पर बाल वाले पुरुष कभी किसी का बुरा नहीं सोचते और ये बड़े शांत स्वभाव के होते हैं। ये लोग कभी किसी से झूठ नहीं बोल पाते और हमेशा सच ही बोलते हैं। ये भी कहा जाता है कि छाती पर बाल वाले पुरुष बड़े मेहनती होते हैं और मेहनत करने से पीछे नहीं हटते। ये कभी भी किसी को धोखा देने की नहीं सोचते। लोग इनके अच्छे स्वभाव से ही इनकी बहुत इज्जत करते हैं और इनके पास कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। साथ ही पुरुषों की छाती के बाल हर महिला को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। लेकिन इसके साथ ही यह बात भी सही है कि सीने में बाल होना शुभ लक्षण माना जाता है। जिन पुरुषों के सीने में बाल होते हैं वह स्वभाव से दयालु और भाग्यशाली भी होते हैं। दोस्तों, यदि इस वीडियो से आपने कुछ सीख ली हो तो वीडियो को लाइक कर देना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।